पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव की तारीख के ऐलान के बाद बीजेपी के चुनावी रथों में तोड़फोड़ हुई है। आपको बता दें कि चुनाव की तारीखों के ऐलान के बाद कोलकाता में हिंसा की ये पहली घटना है। बताया जा रहा है कि कडापारा इलाके में बीती रात करीब 11 बजे कुछ लोग पहुंचे और परिवर्तन रथों पर हमला बोल दिया। बीजेपी का आरोप है कि टीएमसी के कार्यकर्ताओं ने हमला करके उनकी गाड़ियों और उनमें लगी हुई एलईडी टीवी में जबरदस्त तोड़फोड़ की है। बंगाल बीजेपी प्रभारी कैलाश विजयवर्गीय ने घटना का वीडियो ट्वीट करते हुए लिखा है कि आज ही चुनाव आयोग ने बंगाल चुनाव तिथि की घोषणा की और तृणमूल कांग्रेस के गुंडों ने बिना डर के रात 11 बजे बीजेपी के कडापारा गोडाउन में घुसकर एलईडी गाड़ियां फोड़ी, एलईडी भी खोलकर ले गए। शायद गुंडों ने चुनाव आयोग को चुनौती दी है। चुनाव आयोग ने कल ही राज्य में आठ चरणों में चुनाव तारीखों का ऐलान किया है। आठ चरणों में चुनाव कराने के पीछे मकसद यही है कि चुनावी प्रक्रिया के दौरान हिंसा की घटनाओं पर रोक लगाई जाए। लेकिन बीजेपी और टीएमसी के बीच जारी रस्साकशी में बार-बार ऐसी घटनाएं सामने आ रही हैं। पश्चिम बंगाल में पहले चरण के तहत राज्य के पांच जिलों की 30 विधानसभा सीटों पर 27 मार्च को, दूसरे चरण के तहत चार जिलों की 30 विधानसभा सीटों पर 1 अप्रैल को, तीसरे चरण के तहत 31 विधानसभा सीटों पर 6 अप्रैल, चौथे चरण के तहत पांच जिलों की 44 सीटों पर 10 अप्रैल, पांचवें चरण के तहत छह जिलों की 45 सीटों पर 17 अप्रैल, छठे चरण के तहत चार जिलों की 43 सीटों पर 22 अप्रैल, सातवें चरण के तहत पांच जिलों की 36 सीटों पर 26 अप्रैल और आठवें चरण के तहत चार जिलों की 35 सीटों पर 29 अप्रैल को मतदान होगा। पिछले विधानसभा चुनाव में यहां सात चरणों में मतदान संपन्न हुआ था। पश्चिम बंगाल विधानसभा का कार्यकाल 30 मई को पूरा हो रहा है। यहां तृणमूल कांग्रेस पिछले 10 सालों से सत्ता में है। इस बार बीजेपी और अन्य विपक्षी दल उसे चुनौती दे रहे हैं। बीजेपी ने मुख्यमंत्री ममता बनर्जी को सत्ता से हटाने के लिए एडी चोटी का जोर लगा रखा है। पिछले विधानसभा चुनाव में तृणमूल कांग्रेस को 211 सीटों पर विजय हासिल हुई थी, जबकि बीजेपी को महज तीन सीटों से संतोष करना पड़ा था। कांग्रेस को इस चुनाव में 44 सीटें और माकपा को 26 सीटें मिली थी। बताते चले कि पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव की तारीखों के ऐलान के बाद कोलकाता में हिंसा की ये पहली घटना हुई है। कडापारा इलाके में बीती रात करीब 11 बजे कुछ लोग पहुंचे और परिवर्तन रथों पर हमला बोल दिया। बीजेपी का आरोप है कि टीएमसी के कार्यकर्ताओं ने हमला करके उनकी गाड़ियों और उसमें लगी एलईडी टीवी में जबरदस्त तोड़फोड़ की है।
ब्रेकिंग न्यूज रास बसेरा आपके लिए लेकर आए हैं खास मौका, वो भी हरियाणा सरकार की अफोर्डेबल हाउसिंग योजना के साथ, जिसके तहत आपको मिलेगी छह लाख रुपए तक की सुविधाओं के रूप में सब्सिडी, जैसे कि free parking, EDC, IDC free, club charges free और मेंटेनेंस फ्री और कोई हिडन चार्जेस भी नहीं।
तो आज ही बिना देर किए अपने सपनों का घर बुक करें।